Hello everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो जी सुबह का ये वक्त है और अभी सुबह के 10 बज गए होंगे। घर की साफ़ सफाई थोड़ा सा let start हो रही है। जैसे कि आप सबको पता है मैं गई हूँ अपने मायके, तो आज मैं आप सबके साथ अपने मायके का फुल डे रूटीन शेयर करने वाली हूँ। मॉर्निंग का अभी यहाँ पे जो है उठे हैं हम और नाश्ता तो मैंने अभी नहीं करा था, तो बस काम पे लगी थी। जहाँ पे मैंने कल का वीडियो एंड करा था ना, वहीं से न्यू वीडियो मेरा स्टार्ट हो गया है। तो यहाँ पे नाश्ता करने से पहले मैंने झाड़ू वगैरह लगाया था। झाड़ू लगा रही हूँ यहाँ पे मैं। वैसे तो मॉर्निंग में मम्मी ही करती है जब भाभी ऑफिस चली जाती है। जैसे कि आजकल मैं आ रखी हूँ, चाहे मैं एक दिन के लिए आऊँ चाहे 10 दिन के लिए आऊँ, तो फिर मम्मी काम करे और मैं बैठी रहूँ, मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो ये होता है मेरा कि मैं फटाफट निपटा लूँ, उसके बाद मम्मी के साथ बैठ के आराम से हम जो है अपना साथ में टाइम बिताए, ढेर सारी बातें करें और छत में धूप सेकने जाए। तो ऐसा नहीं होता है कि मम्मी बैठी रहती है किचन के कभी अंदर बाहर, मम्मी को ढेर सारे काम देखने होते हैं, तो मम्मा भी कुछ ना कुछ काम में लगी रहती हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था ना कि मम्मा गुजरात गई हुई थी मेरी बड़ी वाली सिस्टर के पास, वहाँ से वो आ रही है अभी, उसको भी 4-5 दिन ही हुए हैं आए हुए। तो वहाँ की कुछ चीज़ें होती है जो कि गुजराती लोग खाते हैं, तो वो चीज़ें कुछ कुछ लेके वहाँ से आई थी। तो मेरी दीदी ने दी होंगी हम सबके लिए भी कुछ ना कुछ कि वो लोग आएंगे ना तो उनको भी दे देना। ऐसा होता है ना, जैसे देहरादून से मैं जाती हूँ तो देहरादून का गुड़ जो है वो सबको काफ़ी पसंद आता है और देहरादून की हरी हरी सब्जियाँ जो है वो दिल्ली में सब लोगों को काफ़ी पसंद आती है। वैसे तो मैं भी मार्केट से ही ले जाती हूँ, पर वो होता है ना थोड़ा सा हम लोग उत्तराखंड में रहते हैं तो यहाँ की साग सब्जियों का टेस्ट काफ़ी अच्छा लगता है। तो बस इसीलिए जो चीज़ मेरे वहाँ की इन लोगों को पसंद होती है वो मैं लेके आती हूँ, और जो लोग यहाँ की मुझे पसंद होती है चीज़ें तो ये लोग मेरे पास आते हैं तो ये लोग लेके आते हैं। तो ऐसे ही चलता रहता है घर परिवार में। तो दीदी के वहाँ से मम्मी आई थी, कुछ कुछ चीज़ें लेके आई थी यहाँ पे, तो वो मैं मम्मी दे रही थी मुझे भी कि तू भी ले जा कुछ कुछ, वहाँ जाके बच्चों को खिला देना। तो माँ का दिल है भैया, चाहे ज़रा सा हो, चाहे 2 हो, चाहे 4 हो, चाहे जितना भी होता है खाने की चीज़ें, पर माँ का मन ऐसा होता है ना कि वो खुद अकेले नहीं खा सकती हैं। तो मैं तो बोल भी रही थी कि एक एक दो दो बच्चों को यहीं पे दे दे, यहाँ से वहाँ मुझे क्या ले जाना है, कोई बात नहीं सब लोग मिलके यहीं पे खा लेते हैं, पर माँ का मन नहीं मानता है। वो मुझे बोलने लगी तू ले जा आराम से जो है वहीं पे जाके खा लेना, और वो खुद से ही ना मेरे बैग में सारी चीज़ें डाल देंगी ताकि मैं भूल ना जाऊँ। मेरी मम्मी की ये आदत बड़ी अच्छी है क्योंकि उसको पता है फिर ये कई चीज़ें भूल जाती हैं, और फिर माँ ऐसी चीज़ होती है ना जिसको फिर वो जब भी उस चीज़ को देखेगी बार बार मिस करेगी कि ये चीज़ें लेके नहीं गई है।
तो यहाँ पे मम्मी ने जो जो मुझे देनी थी वो चीज़ें भी हटा दी थी। अभी मेरी बड़ी वाली सिस्टर और मेरे से छोटी वाली सिस्टर जो है वो भी आएंगे, तो उनको भी कुछ कुछ चीज़ें मम्मी देगी। तो यहाँ पे देखिए हमारी बातें भी चल रही थी, ढेर सारी बातें होती रहती हैं, कुछ ना कुछ बातें चलती ही रहती हैं जब भी हम लोग आते हैं या फिर हमारे घर कोई भी आता है। बातों का सिलसिला तो इतना लंबा होता है कि ख़त्म होने का नाम नहीं लेता है। हालांकि फ़ोन पे भी डेली बात होती है, पर वही है मतलब बातें कभी ख़त्म ही नहीं होती, कुछ ना कुछ ऐसी बातें हो ही जाती है जो कि हम डिस्कस करने में लग जाते हैं। यहाँ पे मम्मी के सोफ़े में नहीं लगा था कवर, तो मैंने खाली बैठी थी और आप सबको पता है मुझे खाली बैठना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो मैं मम्मी को बोला मतलब मैंने बोला मम्मा लाओ मुझे दे दो सोफ़ा के कवर, मैं लगा देती हूँ, क्योंकि जो मेरे पास है ना देहरादून में सोफ़े, मेरे पास है पूरा एक सिंगल जो आते हैं ऊपर डालने वाले, उनको बिछाना तो बहुत आसान होता है, पर जो ये वाले होते हैं ना इनको बिछाना थोड़ा सा आसान नहीं होता, मुश्किल होता है, क्योंकि इनको पूरे अंदर डालना पड़ता है तो उसमें टाइम ज़्यादा लग जाता है। और ये वाले सोफ़ा के गद्दे जो है ना वो थोड़ा मोटे भी हैं, तो उनको बिछाने में थोड़ा दिक्कत होती है। अभी यहाँ पे चलिए सारे काम हमने निपटाए, उसके बाद नहाया धोया, फिर आ गए हैं छत पे। मम्मी मना बोल रही थी कि मैं नहीं आती हूँ, तू जा छत पे अपने पापा के साथ बैठ जा, क्योंकि पापा के लिए तो एक दिन के लिए तू वहाँ से आ रखी है और घर के काम रहने दे, मैं खुद कर लूँगी, तो अपने पापा के साथ बैठ। तो मुझे बोल रही थी मैं छत पे नहीं आ रही हूँ, मैं लंच बनाती हूँ, तुम लोग ऊपर बैठो। तो मैंने कहा नहीं मम्मी चल थोड़ी देर बैठते हैं, मूँगफलियाँ वगैरह खाएंगे, साथ में ऑरेंज लेके आए थे, ऑरेंज खाया मैंने अभी। अब यहाँ पे हम मूँगफलियाँ खा रहे हैं। पापा भी छत पर आ रखे हैं और आप सब लोग पापा के लिए इतनी ज़्यादा दुआएं कर रहे हैं, तो आप सबकी दुआ से मेरे पापा की तबीयत अब काफ़ी ठीक है पहले से। वैसे तो वही है ना, एज भी हो गई है। वैसे मेरे पापा मतलब इतने ज़्यादा एक्टिव है ना, चाहे वो उनकी एज ज़्यादा भी है पर वो काफ़ी एक्टिव है। कुछ भी काम हो वो करना बहुत पसंद करते हैं, उनको खाली बैठना बिल्कुल भी पसंद नहीं है।
पर
वही होता है ना, जब इंसान की बॉडी साथ ना दे तो आदमी मजबूर हो जाता है, वो चाहे कितना भी कुछ करना चाहे नहीं कर सकते हैं। अभी भी पापा अगर हम लोग नहीं होते हैं ना तो पापा को आदत है, चाहे छत पे झाड़ू लगा देंगे, कुछ ना कुछ करेंगे, पर अभी स्ट्रिक्टली सबने मना बोला है कुछ नहीं करना है आपको, बस बैठना है। ऐसा नहीं है कि उनसे कोई बोलता है काम करने के लिए, पर उनको पसंद है वो खाली बैठना उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो बस अपनी अपनी आदत होती है। आप सबको पता होगा पापा देहरादून भी आते हैं तो कितनी अच्छी अच्छी चीज़ें हमारे लिए बनाते हैं, कुछ ना कुछ कामों में वो लगे रहते हैं। शाम के टाइम अगर मैं थोड़ा सा रेस्ट भी करूँ ना तो चाय वगैरह पापा बना के हाथ में दे देते हैं। पर वही है भैया, अब उम्र के साथ साथ सारी चीज़ें ना इंसान को जो है मतलब परेशानियां बढ़ती रहती हैं, एज भी हो गई है। सबसे बड़ा प्रॉब्लम है पापा को शुगर का प्रॉब्लम है, जिसकी वजह से ना वो बिल्कुल ऐसे हो गए हैं कि बहुत ज़्यादा बूढ़े लगते हैं, जबकि उनकी एज अभी इतनी ज़्यादा है नहीं। तो चलिए क्या कर सकते हैं, बस भगवान से मैं तो यही दुआ करती हूँ कि मेरे पापा को हमेशा खुश रखना और उनको एक्टिव रखना, हेल्दी रखना, चाहे वो कुछ काम ना भी करे कोई नहीं, बस हम लोगों के साथ बैठे रहें, हम अपने मायके जाएं तो बस मम्मी पापा घर में होना तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो चलिए फ़िलहाल यहाँ पे मैं आ गई थी नीचे लंच बनाने के लिए। मम्मी बोल रही थी कि तू बैठ अपने पापा के साथ, मैं जाती हूँ, पर मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, मैं बैठी रहती, मम्मा खाना बनाती। तो मैंने कहा नहीं तू बैठ, मैं जल्दी से बना दूँगी, जब तक जो है तू नीचे आएगी आराम आराम से करेगी तब तक तो मैं खाना बना भी लूँगी। तो फटाफट मैं नीचे आ गई थी। यहाँ पे मम्मी जो है पालक जो आता है ना एक, मैं देहरादून से लेके आई थी, वो मम्मा ने बॉईल कर दिया था। और यहाँ पे बच्चे आ गए हैं स्कूल से, मतलब भैया की बेटी स्कूल गई थी, आयुष आज नहीं गया था, आयुष का पीटीएम था, तो भैया और आयुष मॉर्निंग में पीटीएम अटेंड करके आ गए थे। तो मेरे बच्चे भी बिट्टू अक्रिस सभी लोग चले गए थे अपनी दीदी को लेने स्कूल। स्कूल पास में ही था तो सभी बच्चे चले गए थे साथ में, क्योंकि आयुष अब बड़ा हो गया था है तो वो लेके गया था सभी को। अभी यहाँ पे ना ये पालक नहीं है जो नदी में होता है, जो मैंने आपको एक बार बहुत पहले बताया भी था, वो है ये। और ये दिल्ली में नहीं मिलता है। और मेरे भैया को, मम्मी उनको इतना पसंद है, पापा को ये सब्जी इतनी पसंद है कि बस कुछ मत पूछो। तो मैं लेके आई थी यहाँ पे इनके लिए। तो आज जो है इसकी ही हम सब्जी बनाएंगे। और इसको पीस के सब्जी बनाते हैं ना तो इसका टेस्ट इतना ज़्यादा लाजवाब आता है। तो बस मम्मी ने धो धा के इसको बॉईल करने के लिए रख दिया था। अभी मैंने पीस लिया है, थोड़ा सा लहसुन डाल के उसको, और थोड़ा सा मैंने उसमें आटा भी ऐड करा था, वो मैं सॉरी शायद आपके साथ शेयर करना भूल गई। और तड़के में यहाँ पे मैंने ली है लोहे की कढ़ाई। इसको हम लोहे की कढ़ाई में बनाते हैं तो ज़्यादा टेस्ट लगती है। कोई भी चाहे हरी सब्जी हो, लोहे की कढ़ाई में उसका टेस्ट अच्छा आता है। तो मैं लोहे की कढ़ाई में ही हरी सब्जियाँ बनाती हूँ। कढ़ाई में मैंने मस्टर्ड ऑयल डाला है, जखिया लिया है, जखिया का तड़का लगा रखा है और एक छोटा सा दाना मैंने यहाँ पे प्याज का डाल रखा था। मैं ये वाली सब्जी बना रही हूँ तो आप ये ही ज़रूरी नहीं है जो ये नदी में होती है, हमारे यहाँ पे इसको पणी बोला जाता है, आप लोग क्या बोलते हैं मुझे नहीं पता। तो इस तरीके से ना आप पालक पीस के बनाइए या फिर सरसों वगैरह पीस के बनाइए, चावल के साथ बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो देखिए सारे मसालों को मैंने थोड़ा देर तेल में भून लिया है, ऊपर से डाल दिया है ये जो मैंने हरी सब्जी पीस के रखी हुई थी वो। अब जितनी हमें ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से हम इसमें डाल देंगे पानी। तो बस मिनटों में ये सब्जी बनके तैयार होती है और इतनी टेस्टी लगती है और सबको काफ़ी पसंद भी आई थी खाने में भी। तो सबके लिए ये बनेगा और पापा के लिए दाल बनेगी, साथ में पापा के लिए मुझे एक दो रोटियां भी बनानी है, साथ में राइस भी बनाने हैं।
जब भी
मायके आओ ना तो मन करता है मम्मी पापा के लिए ये भी कर ले वो भी कर ले, पर वही है टाइम नहीं होता बिल्कुल, क्योंकि जब लड़की की शादी हो जाती है तो उसकी खुद की भी जिम्मेदारियाँ इतनी सारी होती हैं।
चाह के भी हम नहीं रुक सकते वहाँ पे, नहीं कर सकते कुछ भी, क्योंकि ससुराल है, बच्चे हैं, हस्बैंड है, उन सबको भी देखना है, अपनी घर की भी इतनी जिम्मेदारियाँ हैं। जब बच्चे नहीं हुए रहते हैं ना तब तो फिर भी आसान होता है। जब मेरे बच्चे नहीं हुए थे, जब मेरी शादी हुई थी न्यू न्यू, तब तो मैं जब दिल्ली आई थी ना तो मेरे मम्मी उनके घर के बगल में ही मेरा घर था, मतलब ज़्यादा दूर नहीं था। पहले मैं थोड़ा सा दूर रहती थी, फिर जो बिट्टू मेरी प्रेगनेंसी के टाइम पे ना मम्मी के घर के पास में ही मैंने भी घर मतलब रूम ले लिया था, क्योंकि प्रेगनेंसी के टाइम पे कोई था नहीं देखने वाला, तो बस मम्मी ने ही सब कुछ करा था उस टाइम पे। तो तब तो मैं यहाँ पे डेली आ जाती थी, तब मैं कोई ब्लॉगिंग वगैरह नहीं करती थी। और तब तो ऐसा होता था मम्मी डेली मैं अपना घर का काम ख़त्म करती थी, मम्मी फ़ोन कर देती थी कि इधर आ जा करके, कभी पापा फ़ोन कर देते थे, कभी मम्मी फ़ोन कर देती थी कि इधर आ जा इधर आ जा, तो बस यहीं पे मैं रहती थी ज़्यादातर। पर अब जो है तब मम्मी पापा भी अपना अपना मतलब पापा जॉब करते थे, मम्मी घर पे रहती थी, भाभी भी तब घर पे ही रहती थी, तब इतना कुछ काम होता नहीं था और तब उनको इतनी ज़रूरत भी नहीं थी। अब तो वो लोग भी इतना नहीं कर सकते हैं, भाभी भी ऑफिस जाती हैं, तो फिर घर के भी इतने छोटे मोटे काम होते हैं, क्योंकि इंसान का बाहर जाना फिर भी ये होता है ना, इंसान एक बार चला गया है ऑफिस वगैरह जो भी है, पर घर पे जो इंसान होता है उसके काम ना तो कुछ दिखते हैं, पर वही होता है सुबह से शाम तक इंसान थक जाता है। ज़्यादातर बच्चों का स्कूल लेके जाओ, स्कूल से लाओ, ट्यूशन भेजो, घर के खाना बनाओ, ये वो कितने सारे काम हो जाते हैं। तो मन करता है मेरा तो कि मैं सब कुछ कर दूं, उनको कुछ भी ना करना पड़े, पर वही होता है जितना पॉसिबल होता है उतना कर ही लेते हैं। फ़िलहाल यहाँ पे ये शाम का टाइम हो गया है और शाम के टाइम पे मेरी बड़ी वाली सिस्टर और मेरी छोटी वाली सिस्टर भी आ गए थे मम्मी के घर पे मेरे से मिलने के लिए। साथ में पापा को भी देखना था, पापा की खबर लेने उनको भी आना था। तो ये है हमारा नटखट सा सानू, जिसको कि आप सभी लोग जानते ही हैं, क्योंकि सानू से मैं आपको बहुत बार मिला चुकी हूँ। मेरी छोटी वाली सिस्टर है ना, उसका बेबी है ये। और ये हम सबका इतना ज़्यादा लाडला है ना कि इसको हम कुछ दिन भी ना देखें तो इसके बिना मतलब अच्छा नहीं लगता, इसकी याद आने लगती है। तो खूब देर मैंने पहले इसके साथ खेला है। ये लोग शाम को आए थे, 5:30 बजे के समथिंग ये लोग आए थे, तो हमने ढेर सारी बातें करी। और जब ये लोग आए उस टाइम पर मैं वीडियो बनाना बिल्कुल भूल गई, क्योंकि मैं, मम्मी, पापा हम सभी लोग उस टाइम ना लेट रखे थे, तो एकदम नींद में ही थे, ये लोग आ गए थे, तो फिर जो है कोई वीडियो मैंने उस टाइम नहीं बनाया। अभी ढेर सारी बातें करी, एक दो चाय हम पी चुके हैं, सानू के साथ खूब सारा खेला, उसको बहुत सारा प्यार करा। उसके बाद लग गई हूँ मैं शाम के खाने की तैयारी में। और मेरी जो ये बड़ी बहन है, छोटी वाली है ना, ये लोग तो मायके में आके कम ही काम करते हैं। ज़्यादातर मैं और जो मेरे से बड़ी वाली सिस्टर है ना, हम दोनों ज़्यादातर काम करते हैं यहाँ पर आके, क्योंकि छोटी वाली तो ऐसी है, मतलब छोटा बच्चा जो भी होता है ना वो सबका लाडला ही होता है, तो इससे तो कुछ भी बोल दो ये तो सीधा बोल देगी मैं तो नहीं करूँगी, करो जिसको करना है।
बाकी हम लोग कर लेते हैं। और बड़ी वाली सिस्टर का तो ऐसा है कि वो करेगी हम बैठे रहेंगे तो हमें अच्छा नहीं लगता, क्योंकि वो तो हम सबसे बड़ी है। और वही है, एक साइड हमारी माँ है, दूसरी साइड हमारी बड़ी वाली बहन है, तो दोनों को हम बराबर ही रिस्पेक्ट देते हैं और दोनों को सेम ही समझते हैं। क्योंकि कभी भी कोई प्रॉब्लम होती है ना तो मम्मी को बाद में बताते हैं, बड़ी वाली दीदी को सबसे पहले बताते हैं। तो वही होता है, वो करे तो हम बैठे रहे, ये तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। अभी जो है बड़ी वाली सिस्टर है और जिया जी लोग आ रखे हैं, उनको अभी जाना भी है, उसके बच्चे नहीं आ रखे हैं। दो बेटे हैं उसके, काफ़ी बड़े हो गए हैं अब, मतलब एक तो बड़ा वाला कॉलेज करता है, छोटा वाला जो है उसका भी 12th है अभी, तो बोर्ड के एग्ज़ाम है, उसके एग्ज़ाम होने वाले हैं। तो दीदी को डिनर करके जाना था, वो तो पहले ही जाने के लिए बोल रही थी। फिर वही है, हमने बोला डिनर करके चली जा फटाफट से। यहाँ पे मैं लग गई हूँ डिनर बनाने में। तो डिनर में जो है सब्जी तो मैं बना दूँगी और आटा वगैरह लगा के रख देंगे। फिर रोटियां तो आराम से ही बनती है जब भाभी आ जाती है ना, क्योंकि रोटी फिर ठंडी हो जाती है, तो रोटियां तो भाभी ही बनाती हैं आके, हम नहीं बनाते। भाभी रोटी बनाती है और एक जना तो चाहिए होता है खाना लगाने के लिए उस टाइम पे, क्योंकि सब लोग जब आते हैं ना तो एक जने के लिए काम ज़्यादा हो जाते हैं। तो एक गरम गरम रोटी बनाता है और जैसे अभी मैं हूँ तो मैं फटाफट से खाना लगा देती हूँ सबके लिए। फिलहाल चलिए आज की वीडियो को यहीं पे एंड करूँगी। उम्मीद करूँगी आप सभी को मेरा आज का वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियोस को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। मैं आप सबसे मिलूंगी अपनी अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।